दो पुलिस वाले रंगे हाथों पकड़े गए क्योंकि एक लड़के को जूटे के इसमें फसा रहे थे मतलब कि गजब न्यूस है कि कैसे पावर का गलत इस्तिमाल अपनी चरम सीमा पर हो रहा है अब हमारे यूपी के मेरट का ये वीडियो है एक रिपोर्ट में आया कि पुलिस वाला राप के टाइम में घर के बाहर आया उसने अपनी जेब से तमंचा निकालके एक बाइक की डिक्की में डाल दिया उसके बाद वो फोन पर किसी को कुछ बता रहा था और थोड़ी देर के बाद वहाँ पर एक लड़के को पकड़ के लाया गया जिसकी बाइक थी और फिर सब के सामने ये दिखाया गया कि देखो इसने अपनी बाइक की डिक्की में तमंचा छिपा रखा है और ये कहकर उस लड़के के उपर आमस अक्ट के अंदर केस डाल दिया अब इस बात तो खुलासा हुआ कि वो जो लड़के के फादर हैं उनका जमीन को लेकर किसी से कलेश हलेश चल रहा था और इसी वज़ा से उनके 46 साल के लड़के को फसाया जा रहा था और जब सीसी टीवी को देखा तो पूरी सचाई फिर सामने आई और सब को बाड़ा वाला शौक लगा अब कहने को तो आगे की इन्वेस्टिगेशन हो रही है पुलिस वालों पर पर सोचिए कि अगर वो सीसी टीवी नहीं होता तो लड़कों को कितना लंबा जेल में डाल दिया चाता